हेलो फ्रेंड, वेलकम है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल priyanka boutique में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं, आप लोगों के पास फटी पुरानी जो भी साड़ियां हैं बेकार, जिसको आप नहीं पहनते हैं, उसका रीयूज़ कैसे कर सकते हैं। तो चलिए आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही ईजी तरीके से गद्दा बनाकर दिखाने वाली हूँ, जो आप छत पे चटाई बिछाकर उसके ऊपर बिछाकर गर्मी में या किसी भी मौसम में आप लेट सकते हैं, सो सकते हैं उस पर। तो चलिए देखिए, इतने सारे कपड़ों में से मैंने इस कपड़े को चूज़ किया है। इसका मैं बनाऊंगी उसका कवर, क्योंकि ये बहुत मोटा कपड़ा है, बहुत पहले का है, थोड़ा सा मोटा, बहुत थोड़ा नहीं बहुत मोटा है, ये पहनने लायक बिल्कुल नहीं था। तो इस कपड़े को मैंने डबल लेयर में रखा है। आपको जितना चौड़ा लंबा बिस्तर तैयार करना है, गद्दा तैयार करना है, उतना आप ले सकते हैं। तो देखिए इसकी चौड़ाई मैंने पाँच फुट छः फुट सॉरी छः फुट पूरा लिया है और इसकी लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जितना आपको लंबा रखना हो। तो इस तरह से मैंने इसको ले लिया है। ये डबल लेयर में है, दो पीस है। तो अब मैं इस पे तीन तीन इंच पे मार्क करते जा रही हूँ, निशान लगा रही हूँ। तो इस तरह से दोनों साइड से आपको तीन तीन इंच पे निशान लगाना है। तो एक साइड मैंने लगा लिया है, अब ये दूसरी साइड लगा रही हूँ। इसके बाद इन सभी निशानों को एक दूसरी लाइन से अटैच कर देना है, मतलब लाइन से लाइन को मिला देना है, ताकि आपको पता चले कि इस पे सिलाई कैसी करनी है। तो देखिए ये एक लोगों से आप किसी की हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि ये लंबा है तो फिर अकेले नहीं बनेगा। तो देखिए इस तरह से जैसे मैंने लाइन बनाई है, सेम ऐसे ही पूरे इस कवर पे लाइन बनाना है। तो देखिए मैंने मम्मी की हेल्प ली है, यहाँ से यहाँ तक इंची टेप को पकड़ी है जैसे, वैसे ही बराबर बराबर आपको पकड़ते जाना है और लाइन लगाते जाना है। इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेना है। फिर इसके बाद जैसे लाइन बना है सेम इसी पे एकदम सीधी सिलाई, दोनों कपड़ों को पकड़ते हुए आपको सिलाई लगाना है। तो देखिए इस तरह से मैंने कपड़े को बराबर किया है। यहाँ से एक स्टिच लगाऊंगी हाफ इंच की दूरी से और बाकी जितना लाइन है लाइन के ऊपर से मैं सिलाई लगाऊंगी। तो इस तरह से मैंने कपड़े को पकड़ा है, हाफ इंच छोड़ते हुए इधर से मैं किनारे से सिलाई लगा लेती हूँ। फिर उसके बाद मैं लाइन लाइन पे सिलाई लगाऊंगी। ऐसे ही पूरे कवर पे मुझे सिलाई लगा लेना है। तो देखिए मैंने पूरे कवर पे इस तरह से सिलाई लगा लिया है, आप सबको दिख रहा होगा। देखिए इस तरह से मैंने तीन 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 इंच की दूरी से सिलाई लगाया है। दोनों साइड से ये ओपन है, इसमें से ही मुझे जो कपड़ा है, वेस्ट कपड़ा है, उसको इसके अंदर इंसर्ट करना है। तो फिर चलिए देख बताती हूँ मैं कैसे करना है। तो ये देखिए इसको इस तरह से पकड़ना है, यहाँ पे खुला हुआ है। तो ये मेरे पास शिफॉन की साड़ी है, ऐसी साड़ियाँ मेरे पास बहुत सारी पड़ी हुई हैं, छः सात साड़ियाँ हैं मेरे पास। तो इसमें देखती हूँ जितना लगेगा मैं यूज करूँगी। तो इसको आपको इस तरह से फोल्ड करना है, गोल गोल करके आप फोल्ड कर लें इसको पूरा राउंड में।
तो इस तरह से पूरे राउंड में फोल्ड करने के बाद आप इसको अल्पिन से सिक्योर कर लें। जो साड़ी पिन होती है उससे आप यहाँ पे लगा लें। तो ये हो चुका है। ये देखिए साड़ी पिन है, इसको मैं सेफ्टी पिन की हेल्प से इसको इसमें लगा दूंगी और इसी की हेल्प से इसके अंदर मैं इंसर्ट करूंगी। तो देखिए यहाँ से खुला हुआ भाग है, इसके दूसरी साइड भी खुला ही है, तो इस साइड से डालूंगी और दूसरी साइड तक ले जाना है इसको। आपको आराम आराम से इसी तरह से पूरी जितनी भी लाइन आपने बनाई है उस उन सब में आपको इसी तरह से जो साड़ी का कपड़ा है आपको इसी तरह से राउंड राउंड करने के बाद साड़ी के ये जो पिन है सेफ्टी पिन, उसकी हेल्प से आपको इसके अंदर डाल देना है। आप अपने घर वालों की हेल्प ले सकते हैं क्योंकि इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। तो इस तरह से आपको इसमें पूरा फ्रिल कर लेना है अंदर तक। तो ये देखिए मैंने बराबर से इसको फैला लिया है और जो इसमें एक्स्ट्रा साड़ी का कपड़ा है उसको मैं कट करके निकाल लेती हूँ। इसके अंदर चला गया है, बाकी सब देखिए ये सब ऐसे दिख रहा है और जिसमें चला गया है वो थोड़ा सा गोल शेप में दिख रहा है। तो इसमें जितना एक्स्ट्रा साड़ी का कपड़ा है उसको मैं कट कर लेती हूँ और सेम इसी तरह से जितना पूरा है उसमें सब में मैं इसके अंदर फ्रिल कर लेती हूँ, फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें जितना है उतना आधा दूर तक मैंने इसके अंदर इंसर्ट कर लिया है साड़ी का कपड़ा। अब रह गया आधा दूर करना। तो देखिए जहाँ तक हुआ है उतना दूर मोटा दिख रहा है, ये गद्दे जैसा दिख रहा है और बाकी सब पतली सी साड़ी ही पता चल रही है इसमें। और इस इतने दूर तक मैंने इसको पूरा कर लिया था। तो फ्रेंड्स देखिए पूरा मैंने इसके अंदर फ्रिल कर लिया है साड़ी का कपड़ा। जो एक्स्ट्रा मार्जिन था उसको मैंने कट कर लिया। फिर किनारे किनारे पर साड़ी को पकड़ते हुए मैंने इस पर एक टाके लगा लिए हैं, मतलब इसको गुल दिया है। फिर उसके बाद इसके किनारे पे जो है आपको पट्टी लगानी है। तो देखिए ये मैंने रेड कलर का कपड़ा लिया है और इसको मैंने डबल फोल्ड किया है। फिर उसके बाद मैंने सिलाई लगाई है। इस पर टू लेयर की पट्टी लगा रही हूँ मैं ताकि ये थोड़ा सा मोटा रहे। तो आपको इसको डबल फोल्ड करना है और जो बंद वाली साइड है नीचे की साइड रखना है और ओपन साइड है उसको आप ऊपर की साइड रखते हुए बराबर से करते हुए चारों तरफ इस पर सिलाई लगा लें। तो देखिए तीन तरफ मैंने इस पर सिलाई लगा लिया है। अब रह गया है इतना दूर, तो इसको भी मैं सिलाई लगा लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। तो देखिए इसको पहले से ही मैंने टाके लगा लिए हैं, तो फिर यहाँ से बस इतना ही दूर रह गया है और तीनों तरफ से मैंने सिलाई लगा लिया है। आधा दूर चौथी तरफ भी सिलाई लगाया है। तो फ्रेंड्स ये पूरा फाइनल हो गया है, ये बिस्तर बन गया है गद्दा। आप लोगों को इसकी सिलाई कैसी लगी, अगर इजी लगी होगी तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। तो देखिए ये काफ़ी लंबी चौड़ी है, इतने सारे बच्चे इस तरह से लेट सकते हैं और बड़े बड़े दो लोग भी लेट सकते हैं, क्योंकि ये छोटे बच्चे लेटे हैं फिर भी इसमें इतना सारा जगह बचा हुआ है। तो देखिए ये पूरा इसका फाइनल लुक ये है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा होगा तो आप लोग मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। मैं आप लोगों से फिर से मिलूंगी नई आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, love you and take care.